So what is what is up guys, welcome to the channel. बात करते हैं क्रिप्टो में डीफाई के बारे में, पैसिव इनकम के बारे में, एंड ये सारे जितने प्रोजेक्ट्स हैं जो आपको एक लाख परसेंट, पचास हज़ार परसेंट, तीन लाख परसेंट जो है APY दे रहे हैं, एज वेल एज और डीफाई प्रोजेक्ट जो आपको कंपैरेटिवली कम तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ परसेंट, सौ परसेंट APY दे रहे हैं, उनके बारे में बात करते हैं। बात करते हैं यहाँ पे कि किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए और कैसे इन चीज़ों में पैसा डाल के पैसा बनाना चाहिए और पैसा निकालना चाहिए। तो फर्स्ट पहली बात हमें जो यहाँ पे रियलाइज करनी है गाइस, ये सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं जो रिडिकुलस अमाउंट ऑफ APY दे, देते हैं, सो क्रिप्टो में हंड्रेड परसेंट तक का APY is also still fine, but पहले हम देखते हैं कि APY आता कहाँ से है। APY का मतलब ये है कि आपको कितने टोकन्स रिटर्न में मिलेंगे, कितना डॉलर नहीं। तो अगर आपने सौ यूएसडीटी का कुछ खरीदा है, मान लो कोई टोकन है, शिवम टोकन खरीद लिया है, शिवम टोकन आपको वन हंड्रेड परसेंट APY दे रहा है, तो आपको ये याद रखना है कि आपको आपने सौ डॉलर का सौ शिवम टोकन अगर ले लिया है तो आपको सौ डॉलर वापस नहीं मिलेगा, आपको सौ शिवम टोकन का वन हंड्रेड परसेंट APY मिलेगा, मतलब आपको सौ शिवम टोकन और मिलेंगे। अब उस शिवम टोकन का वैल्यू चाहे आधा डॉलर हो जाए, चाहे पचास डॉलर हो जाए, चाहे दो डॉलर हो जाए, that is something is that is subject to market. तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट APY का मतलब है जो कॉइन को आप स्टेक कर रहे हो उस पे आपको, उसकी क्वांटिटी पे आपको यूजुअली जो है APY मिलता है। गिवन गिव एंड टेक यहाँ पे फर्क कहाँ पड़ता है? For example stake cake earn कोई और, और token, earn S fund, earn GMT, वहां पे थोड़ा सा जो है ट्रिकी हो जाता है ये वाला कैलकुलेशन। बट मैक्सिमम जो ये एक लाख परसेंट, पचास हजार परसेंट काइंड ऑफ APY है, ये जो इनका टोकनॉमिक्स जो चलता है वो पॉन्जी स्कीम्स पे चलता है। इवन दो अगर प्रोजेक्ट की टीम बहुत अच्छी है, टीम सही है, सब अच्छी है, तो भी पॉन्जी स्कीम का क्या मतलब है मेरा? एंड पॉन्जी स्कीम का मतलब ये है कि जब तक नए लोग प्रोजेक्ट में एंटर करते जाएंगे तब तक पुराने लोगों को पैसा मिलता रहेगा। जब तक नए लोगों ने एंटर करना बंद कर दिया जब, तब पुराने लोगों को पैसा मिलना बंद हो जाएगा और सब लोग पैसा बनाना बंद कर देंगे। क्योंकि जब एक लाख परसेंट APY है तो इतनी सारी सप्लाई मार्केट में इंट्रोड्यूस होने वाली है कि इतना वॉलेटाइल और इतना रिडिकुलसली रिस्की हो जाता है। क्यों? और वो उसका उनका बेसिकली उनको एक तरह का वॉल्यूम यहाँ पे जनरेट करना है, अगर वो वॉल्यूम नहीं जनरेट कर सकते तो उनकी जो ट्रेजरी है, उनका जो पूरा का पूरा जो उनका लिक्विडिटी फंड है वो यहाँ पे पैसा नहीं बना पाएगा। नया पैसा आएगा तभी पैसा यहाँ बनेगा, नहीं तो सेल प्रेशर इतना ज़्यादा हो जाएगा कि यहाँ प्रॉब्लम आ जाएगा। अब वो सेल प्रेशर को कम करने के लिए टाइटैनो है, स्फीयर फाइनेंस है, ये लोग क्या करते हैं, ये लोग फी लगाते हैं, टैक्स लगाते हैं। सेल किया तो बीस परसेंट टैक्स लगेगा, खरीदा तो इतना परसेंट टैक्स लगेगा, राइट। उससे क्या है, थोड़ा सा जो सेल करने का पार्ट है उसको डिसइंसेंटिवाइज यहाँ पे किया जाता है। बट जैसे ही नए लोग एंटर करने बंद हो गए, वो प्रोजेक्ट्स यूजुअली ये जो है फुस हो जाते हैं पूरे के पूरे। आपको इस चीज़ का यहाँ पे ध्यान रखना है। अब बात आती है कि डीफाई में पैसा कैसे बनाया जाए, क्योंकि देखो फाइनली मैं ज़रूर बोलता हूँ कि हम लोग बहुत सारे लोग जो हैं टेक्नोलॉजी की के लिए हैं क्रिप्टो में, बट आपको भी पता है 99% लोग जो हैं पैसा बनाने के लिए। मैं टेक प्रेफर करता हूँ, मैं काम करता हूँ इस इंडस्ट्री में, तो that of course automatically means कि मैं मुझे ये टेक पसंद है एंड मैं ये टेक्नोलॉजी को प्रेफर करता हूँ, तो मैं इस टेक्नोलॉजी के लिए हूँ Blockchain में, but at the same time मुझे भी पैसा बनाना है, राइट। तो एन इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमें यहाँ पे रियलाइज़ करनी है वो ये है कि जहाँ पे पैसा बनता है वहाँ ले लेना चाहिए, प्यार में नहीं पड़ना चाहिए। चाहे वो प्यार क्रिप्टो में कार्डानो का हो या पॉलीगॉन का हो या किसी का हो या टाइटैनो जैसे किसी ऐसे का हो जो आप जिसने आपको 200, 300, 400 एक्स रिटर्न्स यहाँ पे दिए हैं। I do think bitcoin के अलावा और किसी चीज़ के प्यार में यहाँ पे लॉन्ग टर्म में नहीं पड़ना चाहिए। नाउ इसको कैसे आप पूरे चीज़ जो मैंने अभी इतनी बड़ी बकर बकर की, इसको कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो। So first of all guys, पहली बात, अगर कोई भी ऐसा प्रोजेक्ट है जो आपको एक लाख, दो लाख, पचास हज़ार, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार परसेंट APY आपको यहाँ पे देता है, आप अगर उसमें स्टार्टिंग स्टार्टिंग में नहीं घुसे हो, आप लेट घुस रहे हो, चार महीना, पाँच महीना, छः महीना हो चुका है, then you should not be entering that project unless वो प्रोजेक्ट का जो प्राइस है वो काफ़ी नीचे आया है एंड वो जनरल मार्केट ट्रेंड की वजह से नीचे आया है, किसी और खपले की वजह से नहीं आया है। पहली बात। दूसरी बात, ऐसे किसी भी डीफाई प्रोजेक्ट में जहां पे आप पैसा बनाने के लिए घुस रहे हो, आप रिडिकुलस अमाउंट ऑफ एलोकेशन बिल्कुल भी मत डालें वहां पे। आप आपके फंड्स का इतना ही डालें जिसमें आपकी लाइफ इतनी सी भी चेंज ना हो, राइट। तो मैं आपको एग्जांपल दिया था टाइटैनो का, मैंने टाइटैनो में लिटरली 150 डॉलर्स डाले थे and you have to realise कि यहाँ पे 150 डॉलर्स अप्रॉक्सीमेटली ग्यारह बारह हज़ार रुपये बनता है। तो मैंने अप्रॉक्सीमेटली उतना डाला था जितना मैं यूट्यूब के एडसेंस से पर मंथ में बनाता हूँ, उससे भी कम, राइट। सो दैट अगर वो जीरो हो जाए तो मेरी लाइफ में इतना बुरा कोई असर ना पड़े। So you have to do the same thing in my opinion. Now could I have added more money? Yes, but मैं वो रिस्क लेने वाला बंदा हूँ नहीं एंड मुझे वो करना नहीं है, राइट। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे रियलाइज करनी पड़ेगी कितना पैसा उस चीज़ में डालना है। नंबर दो गाइस, जहाँ प्रॉफिट मिलता है ले लो, चाहे आप उसको डेली बेच के ले रहे हो, क्योंकि ऐसे जो हाई, मान लो आपने हज़ार डॉलर कहीं पे डाल दिया, आपके लिए हज़ार dollar is not a big deal, आप हज़ार डालते हो, आपको डेली का दो परसेंट APY वो दिन का मिल रहा है, दो परसेंट APY के हिसाब से हज़ार डॉलर आपने डाला है, आप रोज़ का उसको विड्रॉ करते जा रहे हो, योर कॉल, राइट। बट उसका जो प्रॉफिट है वो आपको कंसिस्टेंटली यहाँ पे बुक करना बहुत ज़रूरी है। ऐसे जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको आप तीन महीना आंख बंद करके बैठ गए, ऐसा नहीं कर सकते। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है पैनकेक स्वैप। पैनकेक स्वैप में मैं काफ़ी पहले से जो है स्टेक करके बैठा हूँ और सो रहा हूँ, right. And PancakeSwap being the biggest exchange Binance chain पे मैं आंख बंद कर सकता हूँ दो चार महीने के लिए, बट टाइटैनो है, स्फीयर है, ये ऑक्ट्रा, लेवायतन, जितने ऐसे आ रहे हैं जो इतने बड़े बड़े APY दे रहे हैं, चार चार लाख परसेंट का APY दे रहे हैं, उनको मैं एक महीना भी आंख बंद करके बैठ नहीं सकता। मुझे लिटरली उनको डेली यहाँ पे देखना पड़ेगा कि मेरा क्या रिटर्न जनरेट हो रहा है and should I withdraw those returns. मुझे वहां पे देखना पड़ेगा उनकी टीम क्या कर रही है, उनका डिस्कॉर्ड क्या कर रहा है। तो बहुत ज़्यादा काम है, फंडामेंटल एनालिसिस से ज़्यादा काम है डीफाई में। लिटरली अगर आप ऐसे किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे हो तो आपको फंडामेंटल एनालिसिस में जो घंटों लगते हैं उससे ज़्यादा काम है, आपको डेली यहाँ पे उनको मॉनिटर करना पड़ेगा, चर्चा क्या हो रही है, लोग क्या बोल रहे हैं, टीम क्या कर रही है, बहुत ज़्यादा जो है ये चीज़ ज़रूरी हो जाती है।
तो इस चीज़ का आपको यहाँ पे ध्यान रखना ही रखना है in my opinion. Next moving on to guys, कि अब वो जो प्रॉफिट्स आप बुक कर रहे हो उसका क्या करना है। तो प्रॉफिट बुक करके then you can think of getting into bitcoin, Ethereum and these things, क्योंकि यहाँ पे आप रिस्क ऑफ हो जाते हो। जब आप रिस्क ऑफ हो जाते हो आप दूसरे एसेट में डाल सकते हो। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं यार मुझे जल्दी अमीर होना है इसलिए मैं क्रिप्टो में पैसा डाल रहा हूँ, right. And I always say कि इनकम बना लो यार। दो तरीके हैं आपका पोर्टफोलियो बढ़ाने का। एक तरीका है कि आप किसी स्कैम प्रोजेक्ट में पैसा डालो या नॉन स्कैम प्रोजेक्ट में पैसा डालो जो कभी भी फट सकता है, एंड आप टाइम पे यू होप कि आप सही टाइम पे एंटर कर रहे हो, यू होप कि आप सही टाइम पे उसको एग्जिट कर जाओगे, एंड वो जो प्रॉफिट आप वहां से बनाओगे वो प्रॉफिट को फिर आप जो है बिटकॉइन, इथीरियम ये सब में डाल के टू एक्स थ्री एक्स वहां से कर सकते हो, and that might make sense. दूसरा तरीका है अपना इनकम बढ़ाओ अपने करियर में और उसको बिटकॉइन इथीरियम में डालो। सो ये दोनों चीज़ें मेरे हिसाब से यहाँ पे करनी चाहिए। आई डोंट थिंक ये करो या ये करो, आई थिंक दोनों करो। यहाँ पे बहुत ज़्यादा रिस्क है बट रिवॉर्ड भी बहुत ज़्यादा है। इसका मतलब मुझे बहुत कम कैपिटल यहाँ डालना है या कंपेरेटिवली रिस्क कम है तो यहाँ पे मैं कैपिटल कंपेरेटिवली जो है ज़्यादा डाल सकता हूँ। तो वो चीज़ आपको यहाँ पे देखनी है कि आप कंसिस्टेंटली, पहली बात, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में सेम टाइम पे नहीं एंटर कर रहे हो because it becomes very difficult कि आप सब चीज़ों को ट्रैक कर पाओ। नंबर दो, आपको कंसिस्टेंटली वहां से प्रॉफिट्स निकालने हैं क्योंकि ये सारे के सारे बहुत ज़्यादा रिस्की और बहुत ज़्यादा काइंड ऑफ पॉन्जी टोकनॉमिक्स पे काम करते हैं। आप देख ही लो यार, एक लाख परसेंट अगर कोई APY दे रहा है तो आप सोचो उनके एक, उन्होंने मान लो एक बिलियन टोकन्स रिलीज किए, ठीक है, वन बिलियन टोकन्स के पीछे अगर वो एक लाख परसेंट APY दे रहे हैं तो at the end of one year कैसे पॉसिबल है, राइट। इसका मैं एग्जाम्पल आपको देता हूँ। अगर आप टाइटैनो का लाख परसेंट का पकड़ लो तो मैंने अगर हज़ार डॉलर डाला, हज़ार डॉलर का एक लाख परसेंट मेरे पास साल के एंड में लिटरली, मैं अगर दो साल की बात करूं, मैं दो साल में ट्रिलियनेयर बन सकता हूं, ट्रिलियनेयर। एंड मैं तीन साल में मेरे पास इतना पैसा हो सकता है कि कुछ भी फायदा नहीं है। आप इनफैक्ट जैसी एकल नाम का एक यूट्यूबर है, उसने ये एग्जैक्ट एनोलॉजी कल दी है, आ, कल का उसका वीडियो चेकआउट करो, हज़ार और उसने कितना पैसा बनाया टाइटानो में वो भी चेक करो। उसने साढ़े तीन हज़ार या ऐसा कुछ डॉलर डाल के ऑलमोस्ट वन मिलियन डॉलर वहाँ से निकाले। And that is the point that I am trying to make guys. बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यहाँ पे कि आप ये देखो ये टोकनॉमिक्स कैसे काम कर रहे हैं ये सारे, right. It is very very important. तो ये चीज़ों का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है डीफाई में। जो डीफाई का असली ट्रूथ है, बहुत सारे ऐसे जो छोटे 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 प्रोटोकॉल्स हैं जो कल परसों निकल कर आ रहे हैं, क्योंकि पंद्रह से बीस मिनट का काम है एक प्रोटोकॉल को लॉन्च करना। जितने भी ये छोटे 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 निकल कर आ रहे हैं, 99.99% ये आप लोगों को स्कैम करने के लिए बनाए गए हैं। 0.1% जो शायद आपको स्कैम करने के लिए नहीं बनाए गए, बट उनका APY वगैरह इतना ज़्यादा है, उसमें कोई उसको मैनिपुलेट करके स्कैम जरूर करवा देगा आपको। तो ये चीज़ का ध्यान आपको रखना है कि आपको जहां प्रॉफिट मिला ले लो, रिस्क ऑफ होके खेलो, एंड वहां से फिर आप अच्छे कॉइन्स या अच्छे प्रोजेक्ट्स में जो है यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो for a potential five X ten X, which I think is great. क्योंकि अपन जब स्टॉक मार्केट की बात करें, इसका ऑल्टरनेटिव क्या है अपने पास? स्टॉक मार्केट ना। स्टॉक मार्केट में लिटरली अगर हम स्टॉक मार्केट का रिटर्न मैं लूँ तो रूल ऑफ 72 के हिसाब से अप्रॉक्सीमेटली चार साल में मेरा पैसा डबल होता है, जबकि क्रिप्टो में दो दो तीन तीन दिन में पैसा डबल होता है। और अगर मैं अच्छे बड़े प्रोजेक्ट्स की बात करूँ जिनका मार्केट कैप बहुत ही बड़ा है, उनका एक साल के अंदर अंदर भी डबल यहाँ पे होता है। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स का आप लोगों ने देख ही लिया होगा।
राइट। तो हम लोग अपने पाँच छः साल, सात साल, दस साल बचा रहे हैं, which is great. I think उससे ज़्यादा जल्दी करके हम एक्स्ट्रा रिस्क काहे को लें। तो ये चीज़ आपको देखना है कि जब आप डीफाई में इन्वेस्ट कर रहे हो, एंड इन्वेस्ट भी I think is the wrong word, DeFi में आप लिटरली जुआ खेल रहे हो इस टाइम पे, तो वो चीज़ का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि आप पैसा बना रहे हो एंड आउट हो रहे हो, पैसा बना रहे हो एंड आउट हो रहे हो। बहुत सारे लोग जो है मैंने नोटिस किया है प्यार में पड़ जाते हैं एक प्रोटोकॉल से, क्योंकि उन्होंने कोई दो चार गुलू गुलू बातें कर दी हैं, बहुत अच्छी अच्छी आपको इंप्रेस कर दिया है, एंड आप ऊ एंड फिर उसी प्रोजेक्ट के हम गुणगान गाते हैं और अपना पैसा जो है वहीं पे अटका रहने देते हैं, प्रॉफिट निकालना भूल जाते हैं। याद रखना उन प्रोजेक्ट्स का काम क्या है कि आपका पैसा उनके पास ही रहे, नॉट बिकॉज वो लोग भागना चाहते हैं, बट उससे उनके प्रोजेक्ट का वैल्यू भी बढ़ता है, right. If you are booking profits the team will not like it. बहुत रेयर ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो प्रॉफिट बुकिंग करने पे आपको मोटिवेट करते हैं, प्रॉफिट बुक कर लो, प्रॉफिट बन रहा है तो ले लो। ये चीज़ का आपको गाइस ध्यान रखना है। क्विक वीडियो, होप इस वीडियो में आपको कुछ सीखने को मिला हो। As always guys like button में मौका जरूर मारें। आज का पासवर्ड अपन लेते हैं टेढ़ा बिटकॉइन, सो पासवर्ड इज टेढ़ा bitcoin. Do let me know in the comments below guys, and अगर आप चैनल पर सब्सक्राइब नहीं हैं तो कंसिडर सब्सक्राइबिंग। में आप लोगों को मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।